गुनिजन सभा भारत की प्राचीन कला और परंपरा को उजागर करती एक ऐसी सभा जहां प्रसिद्ध कलाकारों के साथ होती है एक विशेश चर्चा और उजागर होते हैं कलाकारों से जुड़े कई दिल्चस्प पहलू इसके प्रस्तुत करता है उस्ताद इमामुदीन खान डागर इंडियन म्यूजिक आर्ट और कल्चर सोसाइटी और दे डागर आर्काइवज जैपुर गुनिजन सभा का सदस्य बनने के लिए या और ज़्यादा जानकारी के लिए संपर्क करें शाबाना डागर निन्नावे 29, 87, 86, 004 इन सब ने इतनी मेहनत की और मुझे इस कामल समझा कि मैं यहां खयाल साब के साथ इस चोट इसी गुप्तगू में कुछ हिस्सा बन सकूं यह मेरी कुछ किसमती है और एक खास बात इनकी शाहिदी के बारे में यह है कि जबकि ज्यादा तर लोग कजले लिखते हैं इन्होंने बहुत ही खाजाना हमें नजमों का भी दिया है और एक इनकी अचीवमेंट अन्मैच्ट है एन्यवेर दिवर्ड और वो है एक तवील नजम के तौर पे पैगंबरे इसलाम हजरत मुहमद की जीवनी पर अधारिक अधारिक नजम लॉलाख अभी हैंपो डायट एक वाहिद कोशिश रहें को कहीं और नहीं मिलेगी पहले तो मैं लव्ज लॉलाख के बारे में कुशाज करूँ हदीश कुदसी है जिसमाइलाख की तरफ से कहा गया है कि लॉलाख लमाख खलकत अप्राख तैने कि अल्लाख कहते हैं कि आए मुहमद अगर तुम नहों दे तो हम इन आसमानों को पैदा नहीं लॉलाख लव्ज के जो लवजी मानी है वो है अगर तुम नहों है तो मुझे यह लव्ज बहुत है अच्छा लगता है कि अगर रसूल अल्लाह ना होते इस दुनिया में बहुत कुछ ना होता है वो तहजीव नहीं होती और वो सारी चीज़ें जो अब हमारे सामने हैं जो एक रौनक है एक तर्ज़ जंदगी है एक तहजीव है बहुत सब्सक्राइब के लिए कि लिए लुट कर रहा है यह लोलात में अपनी नजम को जो नवान है नाम जो है वो लोलात दूंगा गुलाम अबास का साथ हम बहुत खुश्किसमत है कि आप यहां हमाई साथ हैं जिनोंने खास तौर पर कुछ वड़ी कॉपसर कॉंपोजिशिश अब बहुत बहुत शुपरिया शायरी का मौसीती से और गाइकी से बड़ा गहरा ताप बैसे को कहते तो यह हैं कि शायरी वजाते खुद सब्सक्राइब कर दो खुद भी गाती है लेकिन जब उसे गाइकी का संदीत का साथ मिल जाए तो सौने पर सौागा है और आप जान जानते हैं कि अगाने वालों का बहुत बड़ा अरब घो देलने हैं तो खुद div और अनौगा का सब्सक्राइब कर जयते हैं उसको आूसे घब हम कर तेने लिए टृटने कि और यह कि रभजदी को यह जैने को ऑड़ जारी, मिलती को च्छायरीalth है मुसल्मानों की भारी भीड का एक दिलनशी मंजर हमातुन गोश हर मुसलिम मुखातिव आप मिंबर पर खुदा ने अपना वादा आज पूरा कर दिया देखो इसे तुम भूल मत जाना ये अहसान सर पे धर रखना मेरी हर बात को तुम लोग दिल से बांद कर लखना कि मेरे बाद वहदत की रिवायत के अमीर तुम हो जहां मैं दीन के और मेरी उम्मत के अमीर तुम हो कि नहीं कोई शरीक अल्लाह का माबूद वो यक्ता हमारी जिन्दगी और जहद का मकसूद वो यक्ता वही खालिक वही मालिक बनाया खागसे इंसां हदों में कैद हैं सब और लामेदूद वो यक्ता वही है खादरे मुटलख वही खायम वही दायम वही है खादरे मुटलख वही खायम वही दायम वही आगास दुनिया है वही अंजाम दुनिया का कभी भी अपने रफ से तुम ना खुद को बेखबर रखना मेरी हर बात को तुम लोग दिल से बांद कर कि अमानत में तुम्हारी एक निजबुल एन है औरत, खुदा और आदमी की सोच के माबेन है औरत, इसे मजबूर मत करना, इसे महबूब रखना तुम, तुम्हारी खाफ गाहों और घर का चैन है औरत, हमेशा पेश आना खुश दिली और खुश कलामी से, हमेशा पेश आना खुश दिली और खुश कलामी से, हकूँक इनके भी, हकूँक अल्लाह ने इनके भी तुम पर कर दिये वाजिब, तुम इसकी गैर परवाई पे सकती से नजर रखना, मेरी हर बात को तुम लोग दिल से बाब करें क्या यह जरूरी है कि हर शाय सिर्फ अपने ही बारे में कह रहा है, हां उसकी सोच और ख़याल हो सकता है, पर उसकी सोच और ख़याल अवान तक भी तो जा सकता है, तो किस हड़ तक आपकी शायरी आपकी शक्सियत की अकासी करती है और उसमें आप अगर आपको कुछ मुक्तसर अर्फाज में कहना हो कि यह यह रंग है मेरी शायरी में आपको अपने अंदर से क्या मैसूस होता है आपकी शक्सियत और इसका बयान आपकी शायरी में कि ऐसा है मैं आपको बताऊं कि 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 शक्स का जब जो जाती करो है जो उसका वेटिगत दुख जो है वो जो बढ़ करके समाज का दुख बन जाता है जो एक सब्सक्राइब जो जो सब्सक्राइब तो उसका वो शैनी एक शक्स के लिए नहीं होती एक शहद यह नहीं नहीं होती उस सब्सक्राइब होती जिने वो सुनाता है तो मैं समझता हूं कि शाहिरी तो हुआ है और सभी उससे उनका दिल बहले या उनके दिलों की तरजमानी हो या उनका दुख-दध दूर हो जो भी हो या उनके मसाइल पर उने गौड़ों पिकर तरने का मौका मिले कुर में लाकर यह है कि शायर जो तो अपनी बात कहता है तो वो अपनी बात नहीं कहता है बज़के पूरे माज़ ने कि सुचता हूं तो हम लोग वो चीजे चुनके हैं जिन में म्यूजिकलिटी जाता होती है तो मेरे लिए एक बड़ा चैलेंज था और मेरे दिल में एक ग्रेस पैदा हुआ कि अगर ये मुझे हुकम दिया जा रहा है कि मुझे ये तीन बन पढ़ने तो पहला ही कि क्या उन में म्यूजिकलिटी होगी लेकिन यकीन कीजिए अभी मैं गाओंगा आपके सामने ये कि लफ्स में तो तासीर है वो कमाल की तासीर है और उसमें स्मूथनेस बहुत नहीं कोई शरीक अला का माबूद को जकता नहीं कोई शरीक अला का माबूद को जकता हमारी जिन्देगी और जहत का मकसूद वो यकता हमारी जिन्देगी और जहत का मकसूद वो यकता वही खालिक वही मालिक बनाया खाक से इंसाँ वही खालिक वही मालिक बनाया खाक से इंसाँ हरों में पैद है सब और ला महदूद वो यकता नहीं कोई शरी अल्दा का मामूद वो यकता अगला कोई वो यकता वही है आध्रे मुत्लख वही तायों वही तायों वही है आध्रे मुत्लख वही तायों वही तायों वही आखा से दुनिया है वही अंजाम दुनिया का कभी भी अपने रब से तुम ना खुद को बेखबर रखना कभी भी अपन रब से तुम ना खुद को बेखबर रखना मेरी हर बात को तुम लोग दिल से बान कर रखना मेरी हर बात को तुम लोग दिल से और कर रखना अब इस लस्म के जो ये हिस्सा है मैं समस्ता हूं कि ये पीप तब जो चबोगा सुनो अब भूलकर भी काफिराना काम मत करना सुनो अब भूलकर भी काफिराना काम मत करना खिलाप हुक्म रब आलमी कि इतकाम मत करना अभी शैतान है मायूस लेकिन होश लाजिम है कि अभी शैतान है मायूस लेकिन गोश लाजिम है किसी गफलत से तु इसलाम को बद नाम मत करना किसी गफलत से तु इसलाम को बद नाम मत करना किसी गफलत से तु इसलाम बद नाम मत करना कि भुनि जन सभा का सदस्य बनने के लिए या और जादा जानकारी के लिए संपर्क करें शबाना डागर 99-87-86-04